तो अब हम राष्टिय साक्षर्था मिशन पर चर्चकर में जा रहे हैं राष्टिय साक्षर्था मिशन की जो सुरुवात है वो मई 1988 में की गई मई 1988 में की गई और इसके तहत 15 से 35 वर्स के सभी नागरिकों को साक्षर्था या साक्षर बनाना उद्देश्य था कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है और इसके लिए जो एक सौंग आया था जो इसमें प्रोग्रामिंग आप डालेंगे वो डालेंगे शिच्छा है अन्मोल रतन पढ़ने का सब करो जतन यह याद है उस समय जब यह आया था तो वीडियो हम देखा करते थे सिच्छा है अन्मोल रतन पढ़ने का सब करो जतन पढ़ने का सिच्छा है अन्मोल रतन पढ़ने का सब करो जतन इस तरीके से जो प्रयास करने की कोशिश की गई थी यह हमारा राष्टिय साक्षरता मिशन तो राष्टिय साक्षरता मिशन के तहर हम इस उद्देश्य को पूरा करने की कोशिश करेंगे कि सिच्छा सारे लोगों को वो लोग जिनों ने सिख्षा को अपने समय में पूरा नहीं किया है इस तरीके से जो राष्टिय साक्षा का मिशन है ये प्रोड सिख्षा का एक भाग है ये प्रोड सिख्षा का एक भाग है और प्रोड सिख्षा के उद्देश्ष जो है वो क्या है इसका उद्देश्ष कैसे पूरा किया जाएगा इनको क्या मनलब आवश्यक तब तो कह सकते हो या आवश्यक तो हाँ आवश्यक तापको ही लिखिए इसके कि एनलम के तहट हम किन चीजों पर टार्गेट करेंगे तो सबसे पहले है पठन लेखन और गड़ना बोड़ पठन लेखन और गड़ना बोड़ कोई व्यक्ति जो अब 16 17 18 साल का है उसको केरियर बनाने के लिए नहीं पढ़ना है बट वह कम से कम पैसे गिल ले और कम से कम वो निर्देशों को तो पढ़ ले यहां शांत रहें अगर लिखा है तो उसे कम से कम इतना पता हो कि यहां शांत रहना है इतना उसे साच्छर ब एकता और पर्यावरण संदक्षांग राष्टिय एकता और पर्यावरण संदक्षांग यह दूसरा टॉपिक हो गया बट लोगों को जब पढ़ा दिया जाएगा तो आपको यह बास समझ में आएगी कि क्या उदेश्य पूरे करने हैं और कैसे क्या करना है तीसरा है नारी सिच्छा खासकर महिलाएं उपेख्षित हो जाती हैं उनकी पढ़ाई नहीं पूरी हो पाती है यह कम उम्र में गाहों में ऐसा होता है कि लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता हो सीधे उनकी साधी कर दी जाती है तो अगर वो कभी नहीं पढ़ाई है तो अपने घर पर ब बताने की जरूरत है कि परिवार बड़ा सीमित रखो अर्दर वाइस आप जैसे जिन्दगी जीए हो वैसे ही आपके बच्छों की भी प्रॉब्लम बन सकती है बास्वज में और चौथा है गुनवत्ता पूर्ण जीवन एवं ससकती करन अब जब बच्छों को व्यक्तियों क जीवन हो जाएगा और ससकती करन हो जाएगा उनका जीवन उनका अच्छा हो जाएगा इन चार उड़िश्यों को पाने के लिए हमारा एनलम लागो किया गया था कम्प्लीट समझ में बात आई कि नहीं है अब इसकी योजनाएं क्या थी इसकी योजना थी तो इसमें जो पहली योजना थी वो थी समपूर साक्छरता अभियान थी समपूर साक्छरता अभियान थी और इसी को हम टी एल्स एम कहते हैं और टी एल्म मिशन कह सकते हो या कोहीं पर आपने इसको देखा होगा तो टी एल्सी भी कहते हैं लोग कैंपेंट के तौर पर आप इसको टी एल्सी में कैंपेंट टोटल लिटरेसी कैंपेंट इसका मतलब क्या था इसका मतलब यह था कि सारे लोगों को पढ़ाने की कोशिश की जाए और दूसरा था कि साक्षरता पस्चात कारिक्रम साक्षरता पस्चात कारिक्रम पोस्ट लिट्रेशी प्रोग्राम पोस्ट लिट्रेशी प्रोग्राम पीटीम जिसको कहते हैं अब उसके बाद नेक्स्ट था साक्षरता कारिक्रम साक्षरता सिक्षा कारिक्रम एक दिन ही केवल उसे पढ़ा करके काम खतम ना किया जाए कॉंटिनूरसली उसे कारिक्रम उपे रखा जाए तो इसको कॉंटिनूरस एड्यूकिशन प्रोग्राम के नम से जाना गया ह का-फ़ी तो स्संभी आई कि नहीं है जी अब इसकी भिसेस्ताइ्ग या इसके महत्य०्द कि इस प्रोग्राम के चलने से हमें क्या-क्या चीजे मिलियए ठीक है ना तो उसं Gust कि आप इसका महात्तों दीजिए सीदे सीदे की एनलम का क्या मुस्ट हो था और एनलम से हमें क्या चीज़ें उपलाफ हो बाएं तो इसमें है कि ब्यक्तिकत शिक्षा का रिक्रम रहाए ब्यक्तिकत सिक्षा का रिक्रम यानि हर ब्यक्ति पर टार्गेटेड लर्निंग रही दो ब्यक्तिकति वनी से पढ़ने की कुशिश की इसमें से साक्षर्टा में ब्रद्धी हुई तीसरा है उत्पादक्ता में ब्रद्धी कारेक्रम प्रशी वगेरा या बाकी जो कारेक्रम थे वो अच्छे से चलने लगे उत्पादक्ता में ब्रद्धी हो गई जीवन इस्तर के सुधार हुआ जीवन इस्तर में सुधार कलात्म प्रुचियों का विकास मैलाओं में बहुत सारी ऐसी नए गुनों का विकास हुआ जो उनको दबा पड़ा था और उनको नहीं पता था कि वह ऐसा कर सकती है जैसे किसी की कढ़ाई गुनाई कुछ बनाना कुछ विक्सित करना वो सारी चीजें किलियर हो गई और व्योसाई कुछ सल्था में ब्रद्धी हो गई नए नए रोजगार लोगों को मिलने शुरू करता है लेकिन उसे मीटर्स का अची डाला नहीं है इंच्छी टेप का अदा आ जा नहीं है तो वह अच्छी प्रोग्र्घ्रमिंग नहीं कर पाता था अब वो लूचरिने लगा, तो इस तरीकर से ऐनलेम की जो नीचियां थी, वो सारी सारी यहां पर आ जाती है इस से आप का नलम कारकां कांपी हो यदाता